देश में g20 summit की तैयारियां जोरों पर हैं और पिछले कुछ दिनों से sanatan dharma के विरोध में कुछ गिने चुने लोगों द्वारा अपमानजनक बातें कही गईं। इस समिट में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक भी आ रहे हैं। लगभग 20 दिन पहले का ब्रिटिश प्रधानमंत्री का ये भाषण सभी को जरूर सुनना चाहिए। जय सियाराम के साथ उन्होंने अपना भाषण शुरू किया तो पूरा हॉल तालियों से गूंज उठा। ब्रिटेन के पहले भारतीय मूल के प्रधानमंत्री ने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के जीसस कॉलेज में मोरारी बापू द्वारा चल रही रामकथा की यात्रा के दौरान कहा कि भारत के स्वतंत्रता दिवस के साथ इस आयोजन में शामिल होना मेरे लिए सम्मान की बात है। मेरा हिंदू विश्वास मेरे जीवन के हर पहलू में मेरा मार्गदर्शन करता है। सभा में अपना संबोधन शुरू करते हुए सुनक ने कहा, बापू, मैं आज यहाँ एक प्रधानमंत्री के रूप में नहीं, बल्कि एक हिंदू के रूप में हूँ। मेरे लिए विश्वास बहुत व्यक्तिगत है। यह मेरे जीवन के हर पहलू में मेरा मार्गदर्शन करता है। प्रधानमंत्री बनना एक बड़ा सम्मान है, लेकिन यह एक आसान काम नहीं है। कठिन निर्णय लेने पड़ते हैं, कठिन विकल्पों का सामना करना पड़ता है और हमारा विश्वास मुझमें अपने देश के लिए सर्वश्रेष्ठ करने का साहस और शक्ति देता है। मेरी हिंदू आस्था मेरे जीवन के हर पहलू में मेरा मार्गदर्शन करती है। उन्होंने उस खास पल को याद किया जब उन्होंने 2020 में पहले ब्रिटिश भारतीय चांसलर के रूप में नंबर 11 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर पहली बार दिवाली के दिए जलाए थे। मुझे ब्रिटिश होने पर गर्व है। मुझे हिंदू होने पर गर्व है। साउथ हैम्पटन में मेरे घर के पास मंदिर में मेरी मेरे परिवार के साथ कई यादें हैं। मेरा परिवार वहां पर पूजा, हवन, आरती करता था और उसके बाद भाई बहन और कजन वहां पर प्रसाद और लंच करते थे। आप देख सकते हैं कि कैसे एक बहुत बड़े देश के प्रधानमंत्री होकर भी वह जमीन से जुड़े हैं और अभिमान का लेशमात्र भी उनमें मौजूद नहीं है। और हमारे देश में ही कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने देश में ही धर्म और संस्कृति का अपमान करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। निश्चित रूप से देश में ऐसे कानून की जरूरत है कि किसी भी धर्म के विरुद्ध कुछ बोलने से पहले हर व्यक्ति हजार बार सोचे।